नुस्कार मैं हूँ माही सिंग और आप देख रहे हैं नेक्स नाइट न्यूज शिवराज सिंग मध्य प्रदेश की राजनीती और मुख्य मंत्री पत से हटा दिये गए हैं लेकिन इंग दुनों वो अपने बयानों को लेकर चर्चा में बने हुए हैं मध्य प्रदेश विधान सभचुना में बीजेपी की बंपर जीत के बावजूद उन्हें आला कमानने मुख्य मंत्री नहीं बनाया मुख्य मंत्री की कुरसी जाने के बाद एक बार फिर सिवराज सिंग चोहान का दर्व शलक पड़ा है उनके बयान से ये जाहिर हो गया है कि पूर्य मुख्य मंत्री सिवराज सिंग चोहान ने कहा कि कुरसी तो चरण कमल है हटे तो होल्डिंग से फोटो तो ऐसे गायव हो जाती है जैसे गधे के सर से सिंग गायव हो जाती है पूर्व मुख्यमत्री सिवराज सिंग चोहान राजधानी बोपालिस्थित ब्रह्म्ध कुमारी में सुख सांती भवन में कारकरव में शामिल होने पहुचे और उन्होंने यह बयान महापेद दिया इस दोरान सियम सिवराज सिंग चोहान ने कहा कि जीवन में जो हम दूसरों के लिए कुछ काम करते हैं तो जिंदगी आनल से भर जाती है अब मुझे राजनीती से हट कर काम करने का मौका भी मिल रहा है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए पूर्व सियम सिवराज सिंग चोहान ने कहा कि राजनीती में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी एक ऐसे नेता है जो देश के लिए जीते हैं लेकिन समझने वाली बात यह है कि कुर्सी जाने का दर्द है या पार्टी में उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही वो इसलिए वो लगातार ऐसे बयान बाजी करते नज़र आ रहे हैं और चिवरा सिंग चोहान कहीं न कहीं इस बात को लेकर काफी दुखी है और वो बार-बार अपने बयानों में ऐसी ऐसी चीज़े बोलते नज़र आ रहे हैं जिससे ये उन्होंने ये भी बयान दिया उन्होंने कहा कि जब गदे के सुर्द से सिंग हो जाती है ऐसी में सिवरा सिंग चोहान का ये बयान वारल हो रहा है इस बयान सिवरा सिंग ने कहा कि धोल तासे के साथ अस्वासन देते हुए नजर आ रहे हैं जहां उन्होंने ये भी कहा कि बाजाओं को कोई रोकेगा नहीं मैं देख लूँगा क्योंकि अगर आप लोग मुझे इतना सपोर्ट करते हैं तो मेरा भी धर्म बनता है आपको सपोर्ट करने का इसलिए वो ऐसे बयान बाजिक क का ग्यापन सौथकर गुहार लगाई थी जिस पर सिवराज सिंग चौहान ने कहा था कि आप धोल बजाएं तासे बजाएं कोई रोकेगा नहीं अगर कोई रोकता है तो मैं देख लूँगा देश और दुनिया की तमाम ख़बरों के लिए हमारे साथ बने रहें नेक्स ना सौई है